नमस्कार, Next9news देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ pragya singh. भारत से पाकिस्तान जाने वाली anju लगातार इंटरव्यू देकर अपना पक्ष रख रही है। anju ने जुलाई में वीजा लेकर पाकिस्तान जाने का फैसला लिया और 4 महीने बाद वे वापस भारत आ गई। anju का कहना है कि उनके बच्चों का भविष्य ज्यादा महत्वपूर्ण है और इसके लिए वे कुछ भी करेंगी। anju ने लगभग 5 महीने के बाद अपने भारतीय पति अरविंद से पहली मुलाकात की। anju और अरविंद दोनों एक साथ एक कैमरे पर नजर आए। एक YouTube channel के साथ बातचीत में उन्होंने कहा, अभी सिर्फ बच्चों को लेकर मिले हैं। अरविंद ने इसे पर्सनल मैटर बताया और लोगों से सोशल मीडिया पर कुछ ना कहने की हिदायत भी दी। अरविंद ने यह भी कहा कि अभी सिर्फ बच्चों को लेकर बातचीत हो रही है, बच्चों को दोनों साथ में खर्च उठाएंगे। anju ने बताया कि पाकिस्तान जाने के दौरान बहुत सी चीजें अरविंद को भी नहीं पता थी, इसलिए लोगों ने बहुत बुरा भला कहा। आज हम बच्चों के लिए मिले हैं। सोशल मीडिया पर उनकी आलोचना करने वालों को दोनों ने करारा जवाब दिया। anju ने कहा, बाहर बहुत से लोग हमें बुरा भला कह रहे हैं, मेरा बस इतना कहना है कि बिना कुछ जाने ऐसा नहीं बोलना चाहिए। anju ने अपने विरोधियों को जवाब देते हुए मुकदमे की धमकी दी। उसने कहा, जिन लोगों ने उनके बारे में बुरा भला कहा है उनकी लिस्ट उसके पास है और वो जल्द ही कानूनी कार्रवाई भी कर सकते हैं। इसी के साथ लगातार जो सवाल उठ रहा है कि क्या अब anju अरविंद के साथ रहेगी, तो जानकारी दे दे कि अरविंद और anju दोनों अपने वकीलों से मिले। anju के वकील जेएस सरोहा ने कहा कि दोनों पक्षों के मनमुटाव दूर हो गए हैं, बच्चों के भविष्य के लिए दोनों अच्छा फैसला लेना चाहते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि सोशल मीडिया पर जिन लोगों ने इनकी छवि खराब करने की कोशिश की है, दोनों ही उनके खिलाफ मानहानि का केस करना चाहते हैं। अरविंद ने कहा, अभी तक तलाक पर कोई बात नहीं हुई है। वहीं anju ने साथ रहने के सवाल पर कहा, वे अलग रहेंगे, बच्चे चाहे किसी के भी साथ रहे। इसके साथ लगातार उठ रही दोबारा शादी की खबरों को लेकर भी anju ने तस्वीर साफ कर दी है। उसने कहा कि नसरुल्लाह के साथ उसके रिश्ते काफी ज्यादा बेहतर है और वो उन रिश्तों को खत्म नहीं करना चाहती है। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहें Next9news के साथ।